बहुत ही अहम इशू एक टॉपिक मैं कहूँगी बेसिकली इसको जिस पे आज हम डिस्कशन करेंगे ADHD attention deficit hyper activity disorder है ये। और काफ़ी सारे लोग इस टर्म से शायद वाकिफ़ हो कुछ लोग हम्म। उनको वो सिम्टम्स होते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता कि उनका कि उनको ADHD है। चाहे वो बड़े हों और बच्चों में अक्सर हम कह रहे होते हैं कि ये बच्चा तो चैन से एक जगह बैठता नहीं है ये बच्चा तो हर वक्त शरारतें करता रहता है इस इस बच हाइपर रहता है हर वक्त ठीक है ये बच्चा ऐसे शरारत कर रहा होता है ये ऐसे बहुत सारे सिम्टम टिक के नहीं बैठता बहुत सारे या हम अक्सर ये कहते हैं ना कि ये बच्चा तो एक चीज़ पर तवज्जो मरकूज़ नहीं कर सकता अपनी फोकस नहीं कर पा रहा होता और ऐसा ही बड़ों के साथ भी अक्सर हो रहा होता है कि आप ड्राइव कर रहे होते हैं don't know आप फोकस नहीं कर पा रहे होते आपके अंदर भी होता है एक चीज़ शुरू की आधी छोड़ के फिर दूसरे में चले गए आप भूलना शुरू कर देते हैं आधी चीज़ अच्छा मैं कमरे में आया मैं क्यों आया?
हाइपर रहता है। नहीं करता फोकस नहीं करता।
ये वो सारी चीज़ें जो है ना जो जो अच्छा कुछ तो नॉर्मल होता होगा कुछ ऑब्वियसली उसके उसको डायग्नोज करने का एक पूरा मैकेनिज्म होता होगा।
ये तो मेरे साथ भी होता है। अच्छा ओके। मैं वो अक्सर सभी नहीं होता है मैं फ्रिज खोलता हूँ मैं सोचता हूँ मैं क्या लेने आया था फ्रिज से?
हाँ हाँ ये क्या लेने आए थे है ना? तो अच्छा चलिए अब इसके डायग्नोसिस पे क्या मैकेनिज्म हाँ। होता है? आ, कौन कौन लोग जो है ADHD के ज़ुमरे में आते हैं और क्या ADHD एक्चुअली है क्या? आसान अल्फाज में आज इसको जानने की कोशिश करें। आप हमें कॉल ज़रूर करें कि आप टर्म से वाकिफ़ हैं या नहीं हैं। एट द सेम टाइम क्या आपका बच्चा उसमें सिम्टम्स है क्या आपके अंदर ये सिम्टम्स है? जो भी सवाल होंगे आज उनको हम एड्रेस भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद है साइकोलॉजिस्ट सोबिया खतीब साहब। अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं आप?
अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक खुशबाश मज़े में तवज्जो के साथ आपके साथ बैठी हूँ।
अच्छा इसका मतलब आपका नहीं है नहीं ADHD कैसे आप डिफाइन करेंगे आसान अल्फाज में इसको?
हाँ। अच्छा ये स्पेसिफिकली कहा जाता है पाँच से तेरह साल के अंदर जो आपके अंदर एक इज़्तिराब मचता है ना जिसमें आपकी तवज्जो आपकी अटेंशन आपकी बॉडी के अंदर इज़्तिराब की कैफियत के साथ हाइपर एक्टिविटी की जो अलामात आती हैं उसमें इमोशंस हो सकते हैं काम पे तवज्जो मरकूज़ ना कर पाना। जैसे आप स्टार्टिंग में एक इंट्रो में कह रही थी ना तीन एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट इसमें होते हैं और जिसमें से अगर छः ज़्यादा मैटर कर रहे हों तीन मेजर हैं और मेजर की सब कैटेगरीज हैं नौ नौ आगे की कैटेगरीज निकलती हैं। जिसे हम कहते हैं बाइबल ये डायग्नोज करता है कि ये बच्चा ADHD में जा रहा है या ये नॉर्मल कैटेगरी में जा रहा है। छः महीने तक अगर किसी पर्सन के अंदर किसी बच्चे के अंदर मुसलसल ये अलामात जो मैं अब बयान करने वाली हूँ आ रही हैं तो इसका मतलब वो ADHD की कैटेगरीज़ के अंदर डायग्नोज होने वाला है।
राइट
इन अटेंशन और इन एक्टिवनेस जो होती है। इन अटेंशंस के अंदर हम कहते हैं कि तवज्जो छोटी छोटी चीज़ों पे मरकूज़ ना कर पाना और उसको सस्टेन ना कर पाना। जनरली ह्यूमन बीइंग की जो अटेंशन स्पेन है अब एट सेकेंड का रह चुका है जो हम कहते हैं ये ऑरेंज फ़िश जितना रह चुका है। लेकिन क्योंकि बाकी बहुत सी चीज़ें ऐसी उसमें होती हैं हम फैक्टर्स को उसको बाद में पहले अलामात को देख लेते हैं। एक के तवज्जो मरकूज़ ना कर पाना और सस्टेन ना कर पाना एक जगह टिक कर ना बैठ पाना जैसे इन्होंने कहा ना भूल जाना।
पता अभी हम कहते हैं पानी का ग्लास ले आओ, वो रूम में जाएगा या किचन में जाएगा और भूल जाएगा कि मैंने क्या किया था, मैंने क्या करना था।
मैंने क्या करना था? हाँ।
तो बच्चों के अंदर स्पेसिफिकली अर्ली स्टेज पे ये जो अलामात आ रही होती हैं, जिसमें उसका भूलना है, छोटी चीज़ों की तरफ तवज्जो ना दे पाना है, बार बार चिड़चिड़ापन आ जाना है, अपनी जगह पे टिक कर ना बैठना है, हाथों में मुसलसल उसकी एक मूवमेंट होना है, ये वो जो सारी अलामात हैं ये मुसलसल उसकी सरगर्मियों के अंदर हम देख रहे होते हैं कि ये बच्चा, हम इसे पाँच मिनट बिठाएंगे वो उठेगा।
हम्म।
वो कोशिश करने के बावजूद जब लगे कि बच्चा टिक के घर में, स्कूल में, अपने खेल कूद की सरगर्मी के ऊपर नहीं बैठ पा रहा, तो इसका मतलब उसके अंदर हाइपर एक्टिविटी हाई है। और पूरे दिन के अंदर अगर हर एक काम के अंदर खाना पीना, बैठना, सोना, जैसे हम कहते हैं कि तीन अलामत, सुबह उठता है तो उठते साथ ही उसकी क्या हरकत होती हैं, क्या वो आसानी से जाके ब्रश कर पाता है प्रॉपरली, आपको तवज्जो, आपकी बातों को सुन पाता है, उस पर कंप्रीहेंड कर पाता है, कॉन्सेप्ट बना पाता है, ऑर्गेनाइज कर पाता है, छोटे छोटे टास्क को वो क्या सुन के तवज्जो दे के रिस्पॉन्ड कर पाता है, तो ये वो सारी अलामात इसमें आ रही होती हैं।
हम्म। तो बच्चों को डांटने के बजाय कि वो क्लास में फोकस नहीं करता।
हाँ देखिए, ज़्यादातर बच्चों का जब डायग्नोज होता है वो स्कूल के लेवल पे, स्कूल के लेवल पे जब उसे कोई टास्क दिया जाता है वो छोटा छोटा काम नहीं, क्योंकि जो ADHD के अंदर होता है उसके लिए ये स्पेसिफिकली किसी चीज़ की तरफ जूम इन करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, वो मेंटल एफर्ट का काम है और मेंटल एफर्ट के अंदर ADHD उसके अंदर तो हाईलाइटेड है वो सारा का सारा, हम उसके साथ फिर बहुत सी लर्निंग डिसेबिलिटीज़ भी, देखिए ये कोमाबिडिटी है, ADHD अकेले नहीं आता, वो बहुत सी चीज़ों को साथ लेके आता है,
हाँ। हम्म। सही। और जो हमारा रट्टा सिस्टम है उसमें तो बहुत ज़्यादा उसको, क्योंकि उसको याद ही नहीं रहता कुछ। हम्म। हाँ।
अच्छा,
हम्म।
लर्निंग डिसेबिलिटीज़ को लेके आता है, इमोशनल इनिबिलिटीज़ को लेके आता है। बच्चे के अंदर हम बहुत सी और चीज़ें भी साथ साथ देख रहे होते हैं।
होता सिर्फ बच्चों में ही है?
बच्चों के अंदर होता है, लेकिन क्योंकि ये प्रोलॉन्ग्ड करता है, आप बच्चों के अंदर तो हाइपर एक्टिविटी की सूरत में नज़र आता है, बड़ों के अंदर इन अटेंशन की सूरत में नज़र आता है।
अच्छा,
बच्चे बड़ों के अंदर जिसे अडल्ट ADHD कहा जाता है उसके अंदर, और ये ऑब्वियस है उनके डिफरेंस इसलिए कि वो अटेंशन नहीं कर पाते।
ठीक है, उनके सिम्टम्स डिफरेंट होते हैं। ठीक, बच्चों की अगर मैं बात करूं तो रीज़न क्या होती है? क्या ये हेरिडिटरी जेनेटिक्स ऐसी कोई इसकी कॉज होती है, या समटाइम्स ये भी कहा जाता है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अगर कोई न्यूट्रिएंट्स की कमी है, कोई विटामिन्स की कमी है, तो उसकी वजह से भी डेवलपमेंटल स्टेज पे मसला होता है।
जो इसके रीजंस है ना, बिल्कुल बड़ा बजा क्वेश्चन है, क्योंकि स्पेसिफिकली कि ये क्यों होता है। पहली वजह इसकी न्यूरो, इसको कहा जाता है neuro developmental disorder, it's not only psychological disorder,
Okay,
okay.
इसमें न्यूरो सर्जन, न्यूरो साइकेट्री और सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। उसके बाद जेनेटिक के, के साथ साथ माँ बच्चे की जब बर्थ करती है उस टाइम में अगर प्री मेच्योर है, प्री मेच्योर बर्थ है, वेट कम है बच्चे का, ज़्यादातर हम वाइटल्स की कमी में ओमेगा थ्री के लेवल पे या विटामिन डी के लेवल पे कहते होते हैं, जो जिस बच्चे के अंदर बहुत डेफिशिएंसी आना शुरू हो जाती है, तो ये अलामात बहुत ज़्यादा कनेक्टेड और उसी टाइम पे अर्ली स्टेज में ये दिखना शुरू हो जाती हैं।
हम्म।
अच्छा, ज़्यादा इसका जो ताल्लुक है वो प्रेगनेंसी और डिलीवरी से के वक्त से है।
प्री प्रेगनेंसी, प्रीनेटल, हाँ आप समझें कि बच्चा जब कोख में आ जाता है माँ की, उसके बाद अगर डेवलपमेंटल न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर बैकग्राउंड में है तो वो ट्रांसफ़र ऑब्वियस है।
हम्म। हम्म। ठीक है, एक कॉलर हमारे साथ, उनसे बात करते हैं।
जी
जैन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी जैन, क्या पूछना चाहेंगे?
जी वालेकुम सलाम मैम कैसी हैं आप? खैरियत से हैं?
बिल्कुल ठीक। क्या पूछना चाहेंगे आज टॉपिक के हवाले से?
मैम मेरी डॉक्टर साहब से क्वेश्चन है। मेरी बेटी जो है उसको तकरीबन ढाई साल हो गए हैं she is diagnosed ADHD मुझे सिर्फ ये पूछना है कि हम लोग बिहेवियरल थेरेपी तो कर रहे हैं बेटी की लेकिन समटाइम्स इट्स वेरी बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए और मिसेस के लिए उसकी जो हाइपर एक्टिवनेस है उसको लेके।
जी।
तो मैंने सिर्फ ये पूछना है क्या ऐसी कोई मेडिकेशन हैं पाकिस्तान में अवेलेबल जिससे थोड़ा सा बच्चे को फ़र्क पड़े?
मेडिकेशन या अदरवाइज कोई लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन?
नहीं, बिल्कुल देखें, पाकिस्तान के लेवल पे काफ़ी हद तक न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स की जो मेडिकेशन और उसका इलाज मुआलजा मौजूद है। बाज़ का ये होता है कि हम कहते हैं मेडिकेशन से साइड इफ़ेक्ट आता है या इस तरह से नहीं। न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के अंदर जब तक आप मेडिकेशन की इन्वॉल्वमेंट नहीं करते, जैसे आप फ़र्ज़ किया नॉर्मल बच्चे की एनर्जी ऐसे ऐसे चल रही है उसकी ब्रेन केमिस्ट्री के साथ, लेकिन जो ADHD का होता है वो ऐसे चल रहा है, तो उसकी
ठीक है,
हम्म।
बैलेंसिंग के लिए, उसकी कंप्रीहेंशन के लिए, वो जो एक मुसलसल का सैराब उसके दिमाग में चल रहा है उसकी कंट्रोलिंग के लिए तो कोई ना कोई स्टिमुलेंट्स ज़रूर आपका न्यूरोलॉजिकल और साइकेट्रिक साइकोलॉजिस्ट भी इसमें नहीं ऑफर करेगा।
हम्म। सही।
साइकेट्रिस्ट और न्यूरो न्यूरोसाइकेट्री जो जिसकी एक्सपर्टीज़ हैं, development, neuropsychiatry is a different field as well.
neuropsychiatry, Okay, यानी जो मेडिसिन की बात वो करें उसके लिए उन्हें न्यूरोसाइकेट्रिस्ट के पास जाना पड़ेगा,
So हाँ, उन्हें न्यूरो न्यूरोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट या न्यूरोसाइकेट्री का जो भी एक्सपर्ट है ना उसके पास ज़रूर जाके
जी, जो मेडिसिन दे सके,
सही है।
मेडिसिन दे सके और मेडिसिन का इलाज कारामद साबित होता है कम्बिनेशन के साथ।
हम्म।
बाज़ लोग सिर्फ एक थेरेपी या बातचीत की तरफ चले जाते हैं या सिर्फ उसको एक्टिविटीज़ करवाना शुरू कर देते हैं।
थेरेपी,
नो, कम्बिनेशन ऑफ ट्रीटमेंट चलता है। तो जैसे ये कह रहे हैं कि इतने टाइम से ये लोग बिहेवियरल थेरेपी और सारी चीज़ों कम्बिनेशन करेंगे तो बेस्ट वे होगा और उस पर वो रिस्पॉन्ड भी करेगी और इमोशनल मैनेजमेंट भी जाएगी उस।
हम्म। मैनेजमेंट भी हो जाएगी। सो वक्त हमारे पास मुख्तसर है, मैं चाहूँगी कि बड़ों में भी क्या वजूहात होती हैं वो भी ज़रा बताएं।
जी प्लीज़।
क्या ट्रॉमा की वजह से भी होती है या बड़े होकर विटामिन डी डेफिशिएंसीज उनकी वजह से भी ADHD उन वो उस कैटेगरी में आना शुरू हो जाते हैं बड़े?
अच्छा देखिए, सबसे ज़्यादा डायग्नोज जो पावर पे होता है ना वो बचपन से कुछ अलामात उसने साथ ली होती हैं तब जाके होता है। ऐसा नहीं होता बाकी इमोशनल डिस्टर्बेंसेस को हम ADHD में डाल देते हैं,
हम्म।
ठीक,
लाइफ की कॉम्प्लिकेशंस को भी हम कहते हैं कि हम तवज्जो नहीं दे पा रही, वो सारी चीज़ें, इट्स अ डिफरेंट.
ऐसा नहीं होता
हाँ।
नाइन आइटम्स जो हम साइन और सिम्टम्स की बात करते हैं, अगर वो फुल फिल हो रहे हैं तो ADHD के लेवल पे लेबल उसको किया जाएगा,
तो फिर ADHD है,
ओके।
अदरवाइज़ नहीं। बड़ों के अंदर डेफिनेटली जैसे आप कह रहे हो ना, देखिए इन्वायरमेंटल एक्सपोजर हमारा बहुत ज़्यादा है, हर चीज़ की इतने ज़्यादा, और स्पेसिफिकली जिस डिजिटल एरा के अंदर हम रह रहे हैं उसमें सारी चीज़ें पॉसिबिलिटी हैं, लेकिन ADHD को डायग्नोज ऑन लेवल पे वो बचपन पे कुछ ना कुछ हरकत और सकनात हुई होंगी जिसकी बेस पे वो ट्रांसफ़र करके, और ऐसा नहीं है।
हो जाता है और उसकी अलामत ज़ाहिर किसी और स्टेज पर हुई हैं,
और पाकिस्तान में, पाकिस्तान के लेवल पे पाँच से सात की शरह में अवेलेबिलिटी है, और क्योंकि वही बच्चे बड़े होते हैं और बड़े होते हैं उन्हीं साइन और सिम्टम्स के साथ पल रहे होते हैं, हम कहते हैं स्कूल नहीं जा रहा, ये यूनिवर्सिटी का इसने ड्रॉप कर दिया है, तो ये वही लोग होते हैं जो पढ़ नहीं पा रहे होते, अटेंशन नहीं दे पा रहे होते, नौकरियों में फिक्स नहीं हो पा रहे होते, उनके अंदर ये साइन और सिम्टम यस बिल्कुल मैनेजेबल है।
ठीक, हालांकि वो बचपन से ही वो चीज़ें होती हैं। ट्रीटेबल है या मैनेजेबल है? राइट,
मैनेजेबल इसलिए है क्योंकि ये ऐसा है कि ये इसकी सस्टेनेबिलिटी रहती है, मतलब बॉडी के अंदर कोहराम मचा रहता है, उसकी मैनेजमेंट के लिए मुसलसल आपने इसको कुछ ना कुछ, चाहे वो थेरेपी है, management, early early intervention is the best way, क्योंकि इसीलिए ज़्यादातर बच्चों को बच्चों को कहा जाता है कि, और अब देखें ADHD कोचिंग बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में अभी न्यू ट्रेंड्स आ रहे हैं, इसके लेवल पे शुरू हो चुकी है, कोच करवाना, अंडरस्टैंड करना और उसके बाद स्ट्रीमलाइन करना।
आपने मैनेज करना है। और उसमें अर्ली इंटरवेंशन बहुत ज़रूरी है।
और सबसे इंपॉर्टेंट इसको मिक्स ना करें। मैं यहाँ पे कहूँगी ऑटिज़म के साथ मिक्स कर दिया जाता है, किसी डिसेबिलिटी के साथ मिक्स कर दिया जाता है। ADHD के बहुत से जिसे हम कहते हैं ना हाईलाइटेड लोग हमारे पास मौजूद हैं, जो बड़ी बड़ी सीट्स पे मौजूद हैं, उनका इंटेलेक्चुअल लेवल बहुत हाई होता है। दे आर, अगर उनकी कंपोज कर ली जाए ना स्किल, तो वो बेस्ट फर्द सोसाइटी का साबित होते हैं, वो डिसेबल नहीं होते। इस चीज़ को मैं यहाँ पे, क्योंकि बाज़ का बहुत ज़्यादा लोग कह देते हैं कि ये बार इसको बीमारी लग गई है, ये ADHD का, अब तो ये कुछ काम नहीं कर सकेगा।
जी।
उनकी बाकी की स्किल बहुत हाई, सिर्फ वो अटेंशन क्योंकि जूम इन नहीं कर पा रहे होते, वो मैनेज कर सकते हैं स्किल्स के साथ।
और वो भी आप मैनेज कर सकते हैं। अच्छा लास्टली कोई ऐसी चीज़ जो कि बच्चों को फोकस करने के लिए आप घर में प्रैक्टिस कराएं, what is that one thing?
Small चीज़, डिस्ट्रैक्शन जितनी भी है दुनिया में, हमारे यहाँ ना हम दस काम खोल के बच्चे को कहते हैं तुम ये भी करो ये भी करो, टीवी भी लगा।
एक पे फोकस करवाएं।
Try to start with the small and basic activities. चाहे कलरिंग की स्किल्स करवाना स्टार्ट करनी है ना, क्योंकि कलरिंग 3000 न्यूरोट्रांसमीटर्स को कंप्रीहेंड करता है, तो आप जब कलरिंग करवा रहे हैं तो आप उसके कंसिस्टेंटली कहें।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे माँ बाप तंग आ जाते हैं, एक दिन कहते हैं, दो दिन कहते हैं, और इवन टीचर्स किसी भी लेवल पे कंसिस्टेंट नहीं। ADHD का पर्सन कंसिस्टेंसी मांगता है, बार बार कॉशंस मांगता है, बार बार उसको कंप्रीहेंशन के लिए जैसे पकड़ पकड़ के बिठाने वाली स्ट्रैटेजीज मांगता है।
ठीक है।
अगर वो करना शुरू कर देंगे, रेगुलेट करेंगे, मैनेज करेंगे, चैनलाइज करेंगे, स्केड्यूल करेंगे, तो तब बेहतर तरीके से घर के लेवल पे, स्कूल के लेवल पे, बाकी देखिए उन वो इंजॉय भी नहीं कर पाते ना।
चैनलाइज कर देंगे तो तो बेहतर हो जाएगा।
हम कहते हैं कि हम इसे इस हैप्पी, बच्चे तो खुश होते हैं, वो खुश भी नहीं हो पाते क्योंकि वो उस तरह से रिसीव नहीं कर पा रहे होते। तो आपको ना उनकी कोई ना कोई स्किल पकड़नी होती है। हर एक ADHD के अंदर उसकी कोई मेन स्किल होती है, उसको स्किल को कोई डायग्नोज कर लेना तो वो बेटरली अपनी चीज़ को आगे, जनरल ह्यूमन बीइंग के अंदर भी यही होता है, लेकिन ADHD के अंदर आईक्यू लेवल का मार्जिन हाई होता है। उसको अगर कोई पकड़ ले, कोई भी नॉलेज पकड़ ले, माँ बाप में से पकड़ ले कोई भी, तो वो बेहतर तरीके से रिस्पॉन्स करता है।
अच्छे से मैनेज कर लें तो वो बच्चे जो हैं वो बिल्कुल सही।
वो फिर उसकी स्किल बनती है और वो उसी टूल के ले के ना ज़िंदगी में आगे फिर सक्सेसफुल बन जाता है।
ज़बरदस्त सुबह बहुत शुक्रिया। बहुत एक कॉम्प्लिकेटेड से टॉपिक मैं इसलिए कहूँगी कि इसमें
हाँ, लेकिन बहुत
Definitely, definitely.
बहुत सारे इसके अंदर सिम्टम्स इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन आपने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया।
आसानी के साथ आपने एक्सप्लेन किया।
बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए।
Thank you, thank you.